Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो आइए आज नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग। एक्सरसाइज हमारी 6.5 है, क्योंकि 6.4 जो है रिसेंटली सीबीएसई सिलेबस से इसको रिमूव कर दिया गया है और हम पढ़ रहे हैं 6.5 एक्सरसाइज आने वाली है जिसका नाम है मैक्सिमा एंड मिनिमा। ओके, तो थोड़ी सी जानकारी आपको इसके बारे में इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग में मैंने आपको दी थी हल्की सी। मैंने आपको बताया था कि अगर कहीं पर रेस्ट पॉइंट होता है, क्या होता है? रेस्ट पॉइंट। तो रेस्ट पॉइंट मतलब f dash x equal to zero पर, या तो रेस्ट पॉइंट इंक्रीजिंग से डिक्रीजिंग जाने पर मिलता है या ये डिक्रीजिंग टू इंक्रीजिंग जाने पर मिलता है। जी हाँ, और दोनों पॉइंट में एक कॉमन बात होती है कि इन पर tangent का जो स्लोप आता है, यानी कि जो डेरिवेटिव आता है वो क्या आता है? जीरो आता है। कारण ये होता है क्योंकि इन पर जो खींचा गया tangent होता है वो एक्स एक्सिस के पैरेलल हो जाता है। ये देखिए कैसा दिख रहा है, एक्स एक्सिस के पैरेलल। और कल मैंने आपको पढ़ाया था एक्स एक्सिस का स्लोप कितना होता है? जीरो। तो इसके पैरेलल लाइन का भी स्लोप कितना होगा?
Zero.
जीरो। इसलिए tangent का स्लोप इन पर जीरो होता है। और इसी पॉइंट पर आपको या तो पॉइंट मैक्सिमम वैल्यू देता है या कौन सी वैल्यू देता है? ग्राफ मिनिमम वैल्यू। मतलब एक तरीके से ये देखिए कि ग्राफ है यदि ये, तो इस ग्राफ के इस पॉइंट पर जो है आपको या तो मैक्सिमम वैल्यू मिल रही है या कौन सी वैल्यू मिल रही है? Minimum value. तो देखिए x का कॉरस्पॉन्डिंग पॉइंट ये जो है ये कहलाएगा point of maxima, point of, और ये जो पॉइंट कहलाएगा x का, ये क्या कहलाएगा?
Maximum.
पॉइंट ऑफ मिनिमा। मतलब x की वैल्यू जो होगी ना वो x1 x2 जो होगी, सो x1 को हम क्या बोलेंगे? पॉइंट ऑफ मैक्सिमा, फिलहाल इस ग्राफ में पॉइंट ऑफ मैक्सिमा।
Maximum.
और x2 क्या कहलाएगा? Point of minima, point of minima. Okay, x1 x2 ये कहलाएगा पॉइंट ऑफ, और x1 पर जो वैल्यू निकलेगी y की, क्या निकलेगी? y1, वो कहलाएगी मैक्सिमम वैल्यू।
Y one.
क्या कहलाएगी?
Maximum value.
मैक्सिमम वैल्यू। और वो जो y की वैल्यू x2 पर निकलेगी, जिसको मैं बोलूंगा y2, ओके, वो कहलाएगी कौन सी वैल्यू?
Minimum value.
मिनिमम वैल्यू। तो इस चीज को क्वेश्चन में ध्यान जरूर देखिएगा कि आपसे point of maxima, point of minima पूछा गया है कि मैक्सिमम वैल्यू मिनिमम वैल्यू पूछी गई है। कई बार आपसे पॉइंट ऑफ मैक्सिमा पूछा जाता है और आप मैक्सिमम वैल्यू निकाल के भी दे आते हैं, बेवजह की मेहनत कर देते हैं। और कई बार आपसे मैक्सिमम वैल्यू बोलते हैं और आप यहीं तक निकाल के छोड़ देते हैं, तो आपके पूरे मार्क्स नहीं मिलते हैं। ओके, तो ये ध्यान दीजिएगा। चलिए, तो अब देखिए एक ग्राफ से मैं आपको सिचुएशन क्लियर कराने की कोशिश करूंगा कि मैक्सिमा कितना हो सकता है, मिनिमा कितना हो सकता है। ये देखिए आपके सामने एक ग्राफ मैं बना रहा हूं, इस ग्राफ में काफ़ी सारी चीज़ें आपको पता चलेंगी। ये ग्राफ देखिए, ये ग्राफ यहाँ से शुरू हुआ है ए पॉइंट से, और इस तरीके से गया, <clears throat> ये गया, फिर ये गया, फिर ये गया, ओके, फिर ये आया है, फिर ये आया है, और फाइनली यहाँ पे ये ग्राफ फिनिश हो गया है, ओके। अब आप कहेंगे सर इस पॉइंट में मैं बोलूँगा कि बताइए आपके पास कितने क्रिटिकल पॉइंट हैं। देखिए तो एक क्रिटिकल पॉइंट तो आपको ये मिल रहा है, इसका नाम दे दीजिए क्या, सी वन। एक क्रिटिकल पॉइंट आपको ये मिल रहा है, इसका नाम क्या दे दीजिए, सी टू। इसका नाम दे दीजिए भैया सी थ्री, इसका नाम दे दीजिए सी फोर, इसका नाम दे दीजिए सी फाइव, इसका नाम दे दीजिए सी सिक्स, इसका नाम दे दीजिए सी सेवन यहाँ पे आएगा, इसका नाम दे दीजिए कितना, सी एट। ये कुछ ज़्यादा ही हो गया, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। मान लीजिए यहीं तक ग्राफ है, चलो आ गया है तो दे ही दो,
उल्टे शेप में मैक्सिमम मिनिमम नहीं हो सकता क्या?
सब कुछ हो सकता है। अभी तो स्टार्ट कर रहे हैं, हाँ अभी तो कर्व्ड शेप में ले रहे हैं।
कर्व है।
सी एट ये पॉइंट क्या, सी नाइन, ओके चलिए ये पॉइंट हो गए हमारे। और जो कोने वाले पॉइंट है उनको भी अगर क्वेश्चन ने इंटरवल दिया है ए से लेके बी, ए से लेके बी, ये देखिए तो अब आपके पास इतने सारे पॉइंट मिल चुके हैं जो मैक्सिमा और मिनिमा की दावेदारी, दावा ठोक रहे हैं कि हम इन पर मैक्सिमा या हम इन पर मिनिमा बनेंगे।
बी
ओके, अब देखिए यहाँ पर यदि मैं मैक्सिमा की बात करूँ तो पॉइंट ऑफ मैक्सिमा मैं लिस्ट लिखता हूँ, पॉइंट ऑफ मैक्सिमा। अगर मेरे पास ग्राफ है तो ग्राफ में देख करके बताइए कि पॉइंट ऑफ मैक्सिमा किन किन पर हो सकता है। भैया ए पर हो सकता है, क्योंकि पूरे ग्राफ की सबसे बड़ी वैल्यू मेरे को ए पर दिख रही, तो एक तो ए है, बोलिए हाँ।
हाँ।
फिर इसके बाद कहाँ पर है भैया, सी टू पर है।
C two
सी टू के बाद किस पर है, सी फोर पर है।
C four
फिर इसके बाद कौन है, सी सिक्स है।
C six
फिर कौन है भैया, सी सिक्स के बाद सी सेवन ये है, सी एट गए हैं, बिल्कुल जी सी एट।
C eight
और कौन है लास्ट में, बी है। कौन है भैया, बी है।
B
ये कहलाते हैं जिन पे स्लोप जीरो होता है, इनको तो अपन बोलते हैं क्रिटिकल पॉइंट। क्या बोलते हैं इनको? ये जो सी वाले जितने आपने लिखे हैं सब ये मिल रहे हैं कब, जब स्लोप जीरो हुआ है, हुआ है ना, इनको अपन क्या बोलते हैं, क्रिटिकल पॉइंट।
critical point हाँ।
बट बाद में दो ये कोने वाले पॉइंट में मिले, इनको बोलते हैं एक्सट्रीम पॉइंट। क्या बोलते हैं, एक्सट्रीम, यानी को एक्सट्रीमिटीज भी बोलते हैं, इन्हीं को एक्सट्रीमिटीज भी बोलते हैं।
एक्सट्रीम पॉइंट
तो ए और बी भी मिले हैं। ओके, अब इतने में पूरी ये जिंदगी है इस फंक्शन की, इस फंक्शन का नाम है y is equal to f x.
F
इस पूरी जिंदगी में एक बार ये सबसे ज्यादा हुआ है। ग्राफ को देख करके देखिए कि सबसे ऊंचा कौन सा है, ए है ना।
हाँ।
हो सकता था बीच में भी हो जाए। अगर मैं इस ग्राफ को ऐसा बना देता, ये देखिए इस तरीके से, तो इस पॉइंट पर आ जाता।
हाँ। हाँ। नहीं।
मतलब मैं ये समझाना चाहता हूं, ऐसा नहीं कि हमेशा कोने वाला ही हाई होता है, मतलब जिंदगी में सबसे ज्यादा नंबर आपके किसी भी एग्जाम में आ सकते हैं, पहले एग्जाम में या जिंदगी के अंतिम एग्जाम में।
Last
तो जो सबसे ज्यादा ऊंचा आपको वैल्यू मिलेगी वो कहलाती है एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू। क्या कहलाती है?
absolute maximum value
जैसे फिलहाल इस, इसमें ये है, और अगर मैंने इस ग्राफ को ऊंचा कर दिया तो ये हो गई, तो वो जो वैल्यू कहलाती है, तो पुराने वाला ग्राफ को देखा जाए, मैं रिमूव कर देता हूँ इसको जो मैंने अभी बनाया, ये देखिए मैंने इसको रिमूव करना है, यस, ये मैंने रिमूव कर दिया। अब तो भैया अब मेरे पास देखिए जो मेरे को वैल्यू मिल रही है, सबसे ज़्यादा वैल्यू इस पर मिल रही है, तो ये कहलाएगी इस पर, मान लीजिए ए पॉइंट है तो एफ ए क्या कहलाएगी? एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू। और जो पॉइंट ए है वो कहलाएगा पॉइंट ऑफ एब्सोल्यूट मैक्सिमा। क्या कहलाएगा?
Point of absolute maximum.
Point of absolute maxima. समझ गए ना? जिंदगी में आप एक बार ही सबसे बड़ी ऊंचाई पे होते हैं, क्योंकि उसका नाम ही है सबसे बड़ी ऊंचाई, है ना जी।
हाँ।
तो बाकी ऊंचाइयाँ क्या हो गई? बाकी ऊंचाइयों को बोलते हैं लोकल ऊंचाई। क्या ऊंचाई?
Local.
Local ऊंचाई। भाई ट्वेल्थ क्लास के एग्जाम में जो फाइनल मार्क्स आएँगे वही आपकी सबसे बड़ी ऊंचाई है। बाकी टेस्ट में तो छक्के चौके मारते रहिए, कोई उसकी बड़ी बात नहीं है। तो ये कहलाएँगे लोकल मैक्सिमा। क्या कहलाएँगे ये?
Local maximum.
तो ये जो सी वन पॉइंट है, सी टू पॉइंट है, C three, C four, C six, C eight जो है, ये सारे क्या कहलाएँगे? पॉइंट ऑफ लोकल मैक्सिमा। क्या कहलाएँगे ये?
Point of local
Point of local maxima. और ये कहलाएगा point of absolute Maxima.
maxima.
इसी तरीके से ये छोटा, ये छोटा, ये छोटा, बट सबसे छोटा कौन? ये। सबसे कम वैल्यू इस पे आएगी। देखो भैया इतनी कम है कि निगेटिव में आ रही है। किसमें आ रही है?
Negative negative.
निगेटिव में। तो ये जो पॉइंट है अपना भैया सी सेवन, क्या है सी?
C seven.
ये कहलाएगा पॉइंट ऑफ एब्सोल्यूट मिनिमा। क्या कहलाएगा ये?
Point of absolute minimum.
Point of absolute minima. और ये इस पर जो सबसे कम वैल्यू आएगी वो कहलाएगी एब्सोल्यूट मिनिमम वैल्यू। क्या आएगी?
Absolute minimum value.
minimum value. तो भैया ये बाकी वाले क्या हो गए, है ना?
ये हो गया लोकल मिनिमम।
ये हो गए लोकल मिनिमा। क्या हो गए? लोकल।
लोकल मिनिमम।
ये है हार। ये क्या है? हार। और ये जो है ये है जिंदगी की सबसे बड़ी हार, सी वाली बात, जिंदगी की सबसे बड़ी हार होती है ना।
हाँ।
यस, जिंदगी की सबसे बड़ी हार। और ये हार, ये तो लोकल हार है।
लोकल हाँ
कभी दस रुपए की शर्त हार गए, कभी बीस की हार गए, समझ गए ना।
हाँ।
मगर जिंदगी में कुछ ऐसा हार गए कि पूछो मत भैया, तो वो कहलाएगा पॉइंट ऑफ एब्सोल्यूट मिनिमा।
वही।
और इस पर जो वैल्यू मिलेगी आपको वो क्या कहलाएगी? एब्सोल्यूट मिनिमम वैल्यू।
वैल्यू।
क्या कहलाएगी? एब्सोल्यूट मिनिमम वैल्यू।
वैल्यू।
तो पॉइंट सी सेवन पर जो वैल्यू मिलेगी एफ सी सेवन, वो कहलाएगी एब्सोल्यूट मिनिमम वैल्यू।
वैल्यू।
<clears throat> समझ में आया ना? मतलब क्या समझ में आया? जिंदगी में लोकल तो बहुत कुछ है मगर एब्सोल्यूट केवल एक है, चाहे वो मैक्सिमा हो या मिनिमा हो।
एक ही है।
<coughs> ओके, अब बात करते हैं कि ये तो पता चल चुका है कि हमें एक, मतलब एक हमारे पास हाईएस्ट लोएस्ट कहाँ कहाँ पर हो सकता है। एक हो सकता है भैया एक्सट्रीम पॉइंट पर, जहाँ से फंक्शन या तो शुरू हुआ या फंक्शन जहाँ पर खत्म हुआ। एक दावेदारी तो इसकी है। दूसरी दावेदारी इन पॉइंट पे है जो स्विंग हो रहे हैं। ये देखिए एफ डैश एक्स क्या है? इक्वल टू जीरो। बोलिए हाँ या ना। एक पॉइंट और है जिसपे मैक्सिमा मिनिमा कई बार होता है, ठीक है ना। वो पॉइंट होते हैं वे पॉइंट जिन पर फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होता है।
नहीं।
देखिए ये जैसे ये वाला पॉइंट है। अब ये वाली जो जगह है आपको f dash x equal to zero करने पर नहीं मिलेगी, क्योंकि f dash x equal to zero मतलब आराम, ये वाला पॉइंट, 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 यहाँ तक तो आपको f dash x equal to zero इनमें डिटेक्ट कर, कर लेंगे आप, क्योंकि ये ग्राफ के पॉइंट चीख चीख करके चिल्ला रहे हैं कि हम आराम कर रहे हैं। इन पर स्लोप क्या है? जीरो।
हम्म
मगर ये पॉइंट क्या है? तीखा कोना, शार्प एज है ना फंक्शन का, मतलब ये पॉइंट है पॉइंट ऑफ नॉट डिफरेंशिएबिलिटी, इस पर फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होगा।
हाँ इस पे tangent नहीं खींच पाएगी।
बिल्कुल सही, इस पर tangent नहीं खींच सकते हो।
हाँ
मतलब एक और दावेदार आ चुका है हमारी लिस्ट में जिसका नाम है पॉइंट ऑफ नॉट डिफरेंशिएबिलिटी। तो इस तरीके से मैक्सिमा और मिनिमा विजिट करने के लिए, डिटेक्ट करने के लिए, पता लगाने के लिए जो टोटल तीन जगह हैं, तीन साइट्स हैं, वो क्या है? पहली मैंने क्या बताई, क्रिटिकल पॉइंट। कौन से पॉइंट है?
क्रिटिकल
क्रिटिकल पॉइंट पहचानना बहुत आसान है, जिन पर आराम का मामला है, यानी f dash x equal to कितना? जीरो।
ज़ीरो है।
दूसरा मैंने बताया एक्सट्रीम पॉइंट्स, एक्सट्रीमिटीज है ना, यानी कि कोने फंक्शन के, ए से लेके कहां तक?
हाँ बी तक।
बी तक, ए से लेके कहां तक?
बी तक।
बी तक। मतलब जिंदगी कहां से शुरू हुई, जिंदगी कहां पर खत्म हुई।
खत्म होगी।
और याद रखिएगा, जब ये पता हो कि कोई फंक्शन कब पैदा हुआ और कब खत्म हुआ, तभी आप उस जिंदगी का एब्सोल्यूट बता सकते हो। क्या बता सकते हो? एब्सोल्यूट।
एब्सोल्यूट
जैसे मैं बोलूंगा तुम अपने जिंदगी के हाईएस्ट मार्क्स बताओ आज, तो तुम्हें बोलना चाहिए सर मेरी ज़िंदगी तो ख़त्म हुई नहीं है अभी, मैं कहाँ से एब्सोल्यूट बता दूँ, मेरा इंटरवल तो सर ओपन है अभी, हाँ या ना, क्लोज है ही नहीं मेरा इंटरवल।
हाँ हाँ वही।
जिस दिन मेरा इंटरवल आप क्लोज कर देंगे, हाँ आप मुझे बोलेंगे सर छः साल से लेकर के दस साल की एज में तुम्हारी ज़िंदगी के हाईएस्ट मार्क्स, तो आप बता देना मेरे को क्लास फिफ्थ के सिक्स्थ के जब भी, समझ गए ना।
हाँ हाँ
अभी तो आपकी ज़िंदगी क्लोज है नहीं, मतलब एब्सोल्यूट आपको कब मिलेगा? जब आपका इंटरवल क्या हो, क्लोज।
क्लोज क्लोज
क्या हो इंटरवल, तभी आप एब्सोल्यूट दे पाओगे, अदरवाइज आप एब्सोल्यूट नहीं दे पाओगे, बाकी टाइम में लोकल होगा।
नहीं दे पाओगे।
तो एक तो मिलेगा क्रिटिकल पॉइंट, एक मिलेगा एक्सट्रीमिटीज, और एक आपके पिटारे में एक और चीज आ चुकी है जिसका नाम है पॉइंट ऑफ नॉट डिफरेंशिएबिलिटी।
डिफरेंशिएबल। हम्म
इन जगहों पर फंक्शन आपका मैक्सिमा और मिनिमा देने की दावेदारी ठोकेगा कि हम यहां पर आपको मैक्सिमा या मिनिमा दे सकते हैं।
हम्म,
आई बात समझ में ना?
हाँ
चलिए तो निकालते हैं मैक्सिमा मिनिमा की तीन जगह तो पता चल चुकी है हमको, तीन जगह पे मैक्सिमा मिनिमा हम देख लेंगे। अब बात करते हैं नेक्स्ट कि हम पहचानेंगे कैसे, ग्राफ तो बना नहीं सकते हैं, ग्राफ हम बना नहीं सकते।
हाँ
फॉर एग्जाम्पल आपके पास कोई फंक्शन दे दिया है f x equal to six x square plus two x plus three. अब इसका ग्राफ तो है नहीं हमारे पास।
हाँ
हमने इससे पूछा, हाँ भाई कुछ नहीं दिया, मतलब इंटरवल क्या है, x belongs to minus infinity to plus infinity.
infinity.
चैन की बंसी बजाइए क्योंकि यहां पर क्लोज इंटरवल नहीं है, मतलब क्वेश्चन इंटरेस्टेड नहीं आपसे पूछने के लिए एब्सोल्यूट।
हाँ एक्सट्रीम पे।
एब्सोल्यूट आपको नहीं बताना है, ना एक्सट्रीम पे बताना है, आपको केवल लोकल मिनिमा लोकल मैक्सिमा बताना है। एक्सट्रीम वैल्यूज आपको दी ही नहीं है क्योंकि ये इंटरवल ओपन है, क्लोज होता तो देखते कि कहां से शुरू कहां से खत्म, नहीं बता सकते, बता ही नहीं सकते हैं।
हाँ एब्सोल्यूट मतलब सबसे बड़ा नहीं बताना है।
सबसे बड़ा कैसे बताएंगे, आपको पता ही नहीं है कब तक जाएगा।
माइनस इन्फिनिटी भी लापता है, इन्फिनिटी भी लापता है। ये तो कंसेप्ट है ना, कोई वैल्यू थोड़ा ना है। तो मतलब आप क्या बता पाएँगे? जो बता पाएँगे लोकल ही बता पाएँगे। क्या बता पाएँगे?
लोकल।
तो चलिए आइए पता लगाते हैं, फ़ंक्शन से पूछते हैं कि भैया फ़ंक्शन कहाँ पर तुम एफ़ डैश एक्स निकालेंगे, कहाँ पर तुम ज़ीरो होते हो, ठीक है, व्हाटएवर जो भी आएगा, कहाँ पर तुम ज़ीरो होते हो।
वैसे हाँ। होते हो।
अब एफ डैश एक्स को ज़ीरो करने पर ये तो छोटा सा फ़ंक्शन है, मान लीजिए कुछ पॉइंट आ गया, एक पॉइंट आ गया अल्फ़ा वन, एक पॉइंट आ गया अल्फ़ा टू और एक पॉइंट आ गया अल्फ़ा थ्री।
थ्री।
इन पॉइंट को देख करके पता नहीं चल रहा है कि इन पॉइंट पर फ़ंक्शन मैक्सिमम होगा या मिनिमा, क्योंकि देखिए अगर मैक्सिमम होगा तो अल्फ़ा वन के अक्रॉस ऐसा कुछ ही बनेगा, बनेगा कि नहीं बनेगा, तब आपको मैक्सिमम मिलेगा।
मिनिमा।
अगर मिनिमा होगा तो अल्फ़ा वन के अक्रॉस ऐसा कुछ ही बनेगा, बोलिए हाँ है ना, क्लियर।
हाँ।
तो आपके पास जो टेस्ट होता है पहचानने का कि ये कौन से पॉइंट है, ये पॉइंट ऑफ मैक्सिमा है या पॉइंट ऑफ, तो इसके लिए क्या करते हैं, दो टेस्ट होते हैं।
मिनिमा।
पहला होता है सिंगल डेरिवेटिव टेस्ट, कौन सा, जिसमें आप पता लगाते हैं कि अल्फा वन के पीछे फ़ंक्शन का नेचर कैसा है, इंक्रीजिंग है कि डिक्रीजिंग है।
Single derivative.
अल्फा वन के पीछे और अल्फा वन के आगे अगर फ़ंक्शन का नेचर इंक्रीजिंग से कैसा चेंज हो, एफ डैश एक्स का स्लोप जैसे अभी आप निकालते थे, एफ डैश एक्स की वैल्यू अगर इंक्रीजिंग से लेके डिक्रीजिंग यानी प्लस से माइनस चेंज हो तो पक्का जो अल्फा वन होगा क्या होगा, यस ये यस ये जीत वाला आराम होगा।
Decreasing. Increasing होगा मतलब मैक्सिमा होगा।
कौन सा आराम, हाँ मतलब point of maxima.
हाँ जी तो
Alpha one क्या होगा, पॉइंट ऑफ मैक्सिमा।
maxima.
और अगर अल्फा वन के across nature negative to positive change हो रहा है, इसका मतलब ये हार वाला आराम है, मतलब अल्फा वन क्या है, point of minima, point of, तो ये कहलाता है, इसको बोलते हैं फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट।
Negative to positive. Minima.
क्या करते हैं, फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट। तो बेसिकली इसमें करना क्या आपको, आपको कोई भी क्रिटिकल पॉइंट मिले उसके अक्रॉस आपको नेचर चेक करना है। क्या नेचर चेक करना है कि इसके पीछे मतलब x लेस देन अल्फा पे बिल्कुल वैसे ही, और x ग्रेटर देन अल्फा पे आपको नेचर चेक करना है।
वही वही डिक्रीजिंग
अगर स्लोप एफ डैश एक्स की value f dash x greater than zero से लेस देन जीरो आ गया, क्या आ गया, लेस देन जीरो, तो यकीनन अल्फा क्या कहलाएगा, point of maxima, point of maxima.
maxima. Maxima.
और इसके विपरीत अगर अल्फा पर स्लोप अगर आपका लेस देन जीरो से ग्रेटर देन जीरो आ गया, मतलब x लेस देन अल्फा इधर है और x ग्रेटर देन अल्फा इधर है, तो इस पर अगर एफ डैश एक्स की वैल्यू आपकी जीरो से छोटी आ गई और इस पर अगर आपकी एफ डैश एक्स की वैल्यू जीरो से बड़ी आ गई, इसका मतलब ये क्या है, alpha point of minima, point of minima, okay, point of minima.
बड़ी। Minima. Minima.
और वैल्यू निकालनी है तो एफ अल्फा निकाल लेंगे इस वक्त पे, तो ये क्या मिल जाएगी, मिनिमम वैल्यू, मिनिमम वैल्यू, और ये क्या मिल जाएगी, मैक्सिमम वैल्यू, क्या मिल जाएगी।
Value. Maximum.
चलिए तो आइए पहला टेस्ट हो गया जिसको बोलते हैं सिंगल डेरिवेटिव टेस्ट। क्या बोलते हैं,
Sir वो जो उनकी इंक्रीजिंग क्वेश्चन थे उसमें अपन मैक्सिमा और वो बता सकते थे।
बस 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 बस। बिल्कुल बता सकते थे, वहीं पर बता सकते थे।
हाँ।
ठीक ना, वहीं पर बता सकते थे। जैसे आपने देखा था कि टू टू के पहले आपने एक इंटरवल बनाया था।
हाँ।
यस और नो माइनस इन्फिनिटी टू टू अरे इधर देखिए, उधर की ज़रूरत नहीं है।
इसमें से लेके हाँ। हाँ।
माइनस इन्फिनिटी से टू और प्लस इन्फिनिटी से टू याद आया?
हाँ।
और आपने माइनस इन्फिनिटी से टू में देखा था, इनके बीच में कोई भी पॉइंट देखने पर स्लोप क्या आया था? पॉजिटिव। एफ़ डैश एक्स क्या आया था?
पॉजिटिव।
पॉजिटिव। मतलब ये क्या था? इंक्रीजिंग।
हाँ।
और इसके बाद में ये क्या आया था? निगेटिव। बोलिए हाँ।
हाँ वो जो लाइन अपन जब वो बनाते थे उसमें पॉइंट लिखते थे तो हाँ।
यस यस यस। तो माइनस इन्फिनिटी से लेके टू और फिर टू से लेके क्या? इन्फिनिटी। तो यहाँ पर क्या लिखते थे?
इन्फिनिटी।
इंक्रीजिंग। और यहाँ पर क्या लिखते थे?
डिक्रीजिंग।
डिक्रीजिंग। मतलब जो टू है ये बीच का, यहाँ पर क्या हो रहा है?
हाँ।
ये जीत वाला आराम है। मतलब ये क्या होगा?
इंक्रीज से डिक्रीज हो रहा है ना।
ये पॉइंट ऑफ़ मैक्सिमा है। क्या है ये?
Point of max अपन को यहाँ से देखते हुए आना ना नेगेटिव से ना।
point of maxima. हाँ, इसके पीछे और इसके आगे, ठीक है ना।
हाँ।
चलिए आइए देखते हैं। तो अब हम इसके क्वेश्चंस करते हैं, तब आपको समझ में आएगा। तो पहला आपने टेस्ट कर लिया जिसका नाम है फ़र्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट। कौन सा टेस्ट है?
First derivative
अब दूसरा एक और टेस्ट होता है जिसका नाम है डीडीटी, जिसका नाम है double derivative test.
differentiation double
Double derivative test ये एक्चुअली फ़र्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट से ज़्यादा ईजी है, इसलिए ज़्यादा पॉपुलर है, इसको बोलते हैं डबल डेरिवेटिव टेस्ट। तो इसमें करना क्या होता है, आपके पास एफ़ डैश एक्स है, एफ़ एक्स है, बोलिए यहाँ एफ़ एक्स को सॉल्व करके क्या निकालो, एफ़ डैश एक्स, और एफ़ डैश एक्स को किससे कंपेयर करो, ज़ीरो से।
दो डिफरेंशियल हाँ। फिर और कर दो डबल डैश।
हाँ लगे हाँ तो एफ डबल डैश भी निकाल लो, लगे हाँ तो एफ डबल डैश भी निकाल लो, वो निकाल लिया।
हाँ। फिर ज़ीरो से
अब क्या करिए, एफ डैश एक्स को कंपेयर करिए किससे, ज़ीरो से।
ज़ीरो से।
तो ज़ीरो पुट करने पर आपके पास क्या आएगा, अल्फा आएगा। एक्स की वैल्यू क्या आएगी, suppose x equal to alpha, x equal to.
हाँ। Alpha.
अब क्या करिए भैया, ये जो अल्फा आया है इसको एफ डबल डैश एक्स को खिला दीजिए। किसको खिला दीजिए, double dash x को।
F double dash
किसको खिला दीजिए, double dash को।
double dash
तो दो चीजें होंगी, या तो ये पॉजिटिव वैल्यू देगा या ये क्या देगा, नेगेटिव value.
negative
आपने एक्स की प्लेस को क्या खिलाया, अल्फा। अगर पॉजिटिव आउटपुट दे दे, इसका मतलब अल्फा क्या है, पॉइंट ऑफ मिनिमा। उल्टा चलता भैया, प्लस पे क्या आएगा आंसर, मिनिमा।
minima
और अगर निगेटिव वैल्यू दे दे, इसका मतलब अल्फा क्या है, पॉइंट ऑफ maxima.
maxima
मैं एक बार फिर से लिख देता हूं, अगर एफ डबल डैश अल्फा आपको क्या मिल गया, पॉजिटिव, क्या मिल गया, तो इसका मतलब जो अल्फा है वो है point of minima, point of.
positive minima minima
और अगर अल्फा <clears throat> आपको नेगेटिव दे दे, समझ गए, तो अगर आपको F double dash alpha negative दे दे, इसका मतलब अल्फा क्या है, point of maxima.
negative हाँ। point of maxima
अब आप कहेंगे सर अगर F dash alpha double dash alpha zero दे दे तो क्या करूंगा मैं? इस समय आप इस टेस्ट पे बिलीव मत करिए, no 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 no, critical तो एफ डैश एक्स पे मिलता है।
critical
अगर आपके पास F double dash alpha zero आ जाएगा तो आप इस टेस्ट पे मत बिलीव करिए, आप क्या लगाइए, सिंगल डेरिवेटिव टेस्ट पे ही जाइए। इसलिए सिंगल डेरिवेटिव टेस्ट या फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट बहुत ज़्यादा भरोसेमंद है, बहुत रिलायबल है, और सेकेंड डेरिवेटिव टेस्ट हर जगह रिलायबल नहीं है।
नहीं है।
चलिए आइए तो क्वेश्चन,
सर इस ग्राफ में तो दोनों ही तो हो सकते ये फ़ंक्शन में मैक्सिमम मिनिमम।
क्या? देखिए देखिए ये टेस्ट है, ये ये मैक्सिमम मिनिमम आप नहीं देख रहे हैं, ये टेस्ट है। मैक्सिमम मिनिमम आपको एफ़ डैश एक्स से पता चलता है, ना कि एफ़ डबल डैश एक्स से।
हाँ।
ये एक प्रकार का टेस्ट है, समझ में आया ना? इसका ग्राफ से कोई लेना देना नहीं है, आपका ग्राफ से लेना देना एफ़ डैश एक्स का है।
ये ये हम्म,
स्लोप एफ़ डैश एक्स देता है, ना कि एफ़ डबल डैश एक्स। तो एफ़ डबल डैश एक्स को आप ये मत समझिए कि पॉजिटिव है नेगेटिव है, आप एफ़ डैश एक्स को देख के समझिए। वो वो जो आप कल्पना कर रहे हैं कि पॉजिटिव यानी इंक्रीजिंग, नेगेटिव यानी डिक्रीजिंग, वो कल्पना किसके लिए है? एफ डैश एक्स के लिए है। किसके लिए है?
एफ डैश
समझ गए ना? डबल डैश जस्ट एक टेस्ट है, जस्ट एक क्या है?
एस
टेस्ट है। चलिए क्वेश्चन करते हैं तो और आपको बढ़िया बेहतर क्लियर होगा। आइए क्वेश्चन करते हैं। एग्जाम्पल पहला <clears throat> कौन सा उठा लिया जाए भाई? चलिए अब भैया पहला क्वेश्चन है, एग्जाम्पल नंबर 27 मेरे सामने आ चुका है। एग्जाम्पल नंबर 27 के पहले 26 आया है, ये देखिए जी, एग्जाम्पल नंबर 26, ये देखिए एग्जाम्पल नंबर 26 है, कह रहा है कि f x equal to x square, f x equal to x square. अब भैया ये तो बच्चे वाले क्वेश्चन है, ये कभी आएँगे भी नहीं क्योंकि इनके इनके तो ग्राफ ही आदमी देखते ही बना लेता है। लियो भैया f x equal to x square का ग्राफ ये होता है और एक्स इक्वल टू जीरो पे इसकी वैल्यू क्या होती है?
हाँ।
जीरो, और इसके बाद ये ग्राफ बढ़ता जाता है मैक्सिमम की तरफ।
ज़ीरो।
तो आप बोलेंगे इसका पॉइंट ऑफ मिनिमा क्या है?
हम्म।
जीरो, समझ गए ना?
ज़ीरो है।
और मिनिमम वैल्यू कितनी है? जीरो।
ज़ीरो।
आगे जी समझ में? और मैक्सिमम वैल्यू इसकी पता चलेगी नहीं, तो इसका एक ही पॉइंट आपको मिलेगा, पॉइंट ऑफ मिनिमा। समझ में आ गया ना? और इसकी मिनिमम वैल्यू कितनी है? जीरो। ग्राफ ही बना लेता हर कोई बच्चा। चलो ग्राफ की बात छोड़ो, अब सॉल्व कर दो इसको। क्या कर दो इसको?
हाँ।
सॉल्व कर दो। आइए, तो सॉल्व करने का तरीका क्या है? F dash x, f dash x, क्योंकि डोमेन तो माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी है, तो एब्सोल्यूट वाली बात तो भूल जाइए।
x. हम्म।
एफ डैश एक्स बराबर कितना आ गया? टू एक्स। क्या किया भैया? टू एक्स को किससे कंपेयर किया? जीरो से। तो एक्स इक्वल टू कितना आ गया?
ज़ीरो से ज़ीरो आ गया।
जीरो। मतलब अपने पास जो क्रिटिकल पॉइंट है वो एक्स इक्वल टू कितना आ चुका है?
वो ज़ीरो आ गया।
जीरो आ चुका है। ठीक है जी। अब आपके पास दो तरीके हैं, आप डबल डेरिवेटिव भी लगा सकते हैं और आप सिंगल डेरिवेटिव भी लगा सकते हैं। पहले मैं आपको डबल डेरिवेटिव लगा देता हूँ। क्या लगा देता हूँ?
हाँ पता करेंगे कौन सा है मिनिमा है कि मैक्सिमा वो पॉइंट।
हाँ, पता करने के लिए, ये बिल्कुल सही, जीरो पॉइंट मैक्सिमा है कि मिनिमा है।
हाँ। हाँ।
तो चलिए एफ डबल डैश एक्स लगा देता हूँ मैं। तो एफ डैश एक्स कितना आया था? टू एक्स।
हाँ।
एक्स स्क्वायर का कितना आया था? टू एक्स।
टू एक्स
तो एफ डबल डैश एक्स कितना आ जाएगा? टू।
टू।
तो एफ डबल डैश जीरो पे कितना आएगा भैया? टू ही तो आएगा, क्योंकि रखने की जगह ही नहीं है। जीरो रख दिया ना आपने एक्स की जगह, तो जीरो पे भी कितना आ रहा है?
हाँ। Two.
Two. Two greater than zero कि लेस देन जीरो है? ग्रेटर देन जीरो है, मतलब ग्रेटर देन जीरो होने पर क्या होता है?
ग्रेटर
पॉइंट ऑफ मिनिमा। बोलिए आया कि नहीं आया? एफ डबल डैश जीरो है ना, ये देखिए अभी आपने लिखा था, ये देखिए F double dash alpha put किया, कितना आया?
ये पुट कैसे? हाँ।
नेगेटिव आया है ना।
हाँ।
तो नेगेटिव आने पर अल्फा क्या होगा? पॉइंट ऑफ मैक्सिमा, और पॉजिटिव आने पर क्या होगा? मिनिमा। तो हमारे पास क्या आ रहा है? मैक्स पॉजिटिव आ रहा है, तो पॉजिटिव आने पर ये क्या होगा?
अपना पॉजिटिव आ रहा है इसका नेगेटिव।
ग्रेटर देन जीरो है।
ठीक है।
जीरो यानी पॉजिटिव से ग्रेटर देन जीरो यानी पॉजिटिव ही तो हुआ भैया।
हाँ।
तो पॉजिटिव आ रहा है, इसको ऐसा लिख लो आप, this is equal to positive. तो क्या होगा? पॉइंट ऑफ Minima point of minima.
Minima. minima.
अच्छा आप ये कंफ्यूज हो रहे हैं, रखा कैसे?
वही
चलिए देख लीजिए। भैया f double dash x equal to कितना आया अपने पास? टू आया मतलब x रखने की कोई वैल्यू नहीं है मतलब कांस्टेंट है मतलब x कुछ भी दे दो टू ही आएगा तो एफ डबल डैश ज़ीरो भी कितना आएगा?
टू आएगा। नहीं है। कुछ भी रखो टू ही आएगा। टू आएगा।
टू आ गया ना, बोलिए पॉजिटिव कि निगेटिव?
पॉजिटिव
पॉजिटिव है पॉजिटिव है मतलब पॉइंट ऑफ़ मिनिमा।
मिनिमा।
ये हो गया डबल डेरिवेटिव टेस्ट। कौन सा टेस्ट हो गया?
डबल डेरिवेटिव।
चलिए अब सिंगल डेरिवेटिव टेस्ट देखते हैं। किस पॉइंट के क्रॉस चेक करना है?
हाँ।
एक्स इक्वल टू ज़ीरो के क्रॉस करना है ना?
ज़ीरो। हाँ।
ज़ीरो के क्रॉस चेक करना। क्या चेक करना है? फ़ंक्शन का स्लोप, फ़ंक्शन का स्लोप। अब स्लोप क्या होता है?
स्लोप।
एफ़ डैश एक्स होता है, क्या है? टू एक्स है ना?
टू एक्स।
चलिए तो ज़ीरो से छोटी वैल्यू ले लीजिए इधर पे, माइनस वन।
हाँ।
क्या ले लिया?
Minus one.
Minus one. तो माइनस वन पे f dash minus one, zero से कम पे निकालिए, कितना हो गया? माइनस टू हो गया, हो गया।
Minus two.
तो लिखेंगे when x less than zero, when x less than zero, f dash x क्या है?
हाँ। decreasing.
लेस देन ज़ीरो, तो मतलब कैसा है?
हाँ।
डिक्रीजिंग है। क्या है?
डिक्रीजिंग।
डिक्रीजिंग। ये फ़ंक्शन देखिए डिक्रीज कर रहा है।
ज़ीरो से बड़ा वन।
अब ज़ीरो से बड़े के लिए कोई पॉइंट ले लीजिए, एफ़ डैश वन ले लीजिए, तो वन पे कितना आएगा? टू वन जा टू ही तो आएगा ना, मतलब इस तरफ़ ये डिक्रीज कर रहा है और इधर तरफ़ क्या कर रहा है?
टू।
इंक्रीज कर रहा है।
मिनिमा पॉइंट हो गया।
<coughs> तो लिखना पड़ेगा ऐसे x ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए एफ़ डैश एक्स की वैल्यू क्या आ रही है? ज़ीरो से बड़ी।
बड़ी।
तो सिंस सम फ़ंक्शन का स्लोप चेंज हो रहा है निगेटिव टू पॉजिटिव या डिक्रीजिंग टू इंक्रीजिंग, और डिक्रीजिंग टू इंक्रीजिंग होने में जो पॉइंट होगा वो क्या होगा?
पॉजिटिव।
Point of
minima.
minima. So x equal to zero is point of minima.
ये भी अच्छी ये भी अच्छी।
भाई बेसिक तो यही मेथड है, इसमें फीलिंग पूरी आ रही है।
हाँ ये ज़्यादा सही लगता हाँ।
ओके, पॉइंट ऑफ मिनिमा। और अगर आपको डबल डेरिवेटिव करना हो तो वो भी सही है, कर लीजिए वो भी, ठीक है जी।
हाँ।
चलिए आगे समझ में, कई बार
हम्म।
स्लोप का वैल्यू एफ डबल, जैसे x इक्वल टू अल्फ़ा है, कौन है?
हम्म।
क्रिटिकल पॉइंट, कौन है?
क्रिटिकल।
आप x अल्फ़ा के पीछे ले लें छोटी वैल्यू और अल्फ़ा के आगे ले लें बड़ी वैल्यू, समझ में आया ना?
हाँ।
दो वैल्यू ले लें, एक अल्फ़ा से छोटी और एक अल्फ़ा से बड़ी, और दोनों में एफ डैश एक्स निकालें, दोनों में क्या F dash X निकालें, और हाँ अल्फ़ा की जगह पुट करके निकालेंगे, अल्फ़ा से छोटी वैल्यू पुट करेंगे, निकालेंगे, तो अगर साइन सेम आ गया, मतलब पहले भी पॉजिटिव और बाद में भी, मतलब स्लोप चेंज ना हो, और या दोनों में निगेटिव आ गया, समझ गया ना, तो उस समय अल्फा को क्या कहेंगे?
बड़ी। Dash x. F dash x put करेंगे ना। हाँ हाँ। हाँ। तो जो आएगा वो पॉजिटिव। नहीं हो रहा। हाँ।
उस समय अल्फा कहलाएगा पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन। क्या कहलाएगा?
इन्फ्लेक्शन।
पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन।
इन्फ्लेक्शन।
समझ में आ गया? ये पॉइंट कहलाएगा पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन। चलिए क्वेश्चंस
इसका मतलब सिर्फ़ इंक्रीज कर रहा है या डिक्रीज कर रहा है।
सिर्फ हाँ एक ही नेचर रहेगा मगर धोखा देगा आपको, देखने में ऐसा लगेगा कि इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग कुछ ना कुछ हुआ होगा, मगर नेचर एक ही रहेगा।
हाँ।
जैसे आप ये देखिए, ये देखिए, यहाँ पर स्लोप ज़ीरो हुआ है, बोलिए हाँ।
हम्म। हाँ।
यहाँ पर स्लोप क्या हुआ है?
Zero.
Zero. But इसके पहले नेचर क्या था? इंक्रीजिंग था। और बाद में भी क्या नेचर?
Increase increase
increasing है, है ना? मतलब इस तरफ़ भी एफ़ डैश एक्स क्या आएगा? ग्रेटर देन, और इस तरफ़ भी एफ़ डैश एक्स क्या आएगा?
ज़ीरो.
Greater than.
Zero.
But ध्यान से देखिए बीच में क्या है? F dash x equal to क्या? ज़ीरो।
Zero.
मतलब बीच में तो अपन को क्रिटिकल पॉइंट मिल रहा है, बट आजू बाजू स्लोप क्या है? पॉजिटिव, इंक्रीजिंग है।
Positive है।
आ गया समझ में ना?
हाँ।
चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास जो दिया है इन लोगों ने बुक में, example number 27, f x equal to mod x.
इसका भी Graph
F x equal to कितना दिया है भैया?
मॉड एक्स
ग्राफ से बना लीजिए ये क्वेश्चन में क्या है भाई, मॉड एक्स हमेशा पॉजिटिव होता है। मॉड एक्स हमेशा क्या होता है? तो आप जानते ही हैं कि मॉड एक्स की वैल्यू हमेशा ज़ीरो से क्या होती है?
पॉजिटिव
बड़ी।
बड़ी।
तो मिनिमम वैल्यू क्या होगी मॉड एक्स की? ज़ीरो। डिफरेंशिएशन इस पर काम करेगा नहीं, क्यों?
हम्म।
क्योंकि ये नॉट डिफरेंशिएबिलिटी पॉइंट है।
हाँ।
क्या है? Zero, point of not differentiability, ठीक है ना। चलिए, तो ये तो थोड़े से एक इंट्रोडक्शन टाइप वाले क्वेश्चन है। आइए करते हैं मेन क्वेश्चन, ठीक है ना। यस, अब पे हो गया हमारे पास पेज नंबर, क्वेश्चन नंबर से 27 के बाद 28 पे आइए।
हो रहा
एग्जाम्पल 28,
इसमें दूसरे टाइप्स नहीं दिए क्या?
अरे सब दिया है भाई, हमने पढ़ा दिया आपको।
फ़र्स्ट डेरिवेटिव
एग्जाम्पल नंबर 27 के बाद एग्जाम्पल नंबर 28। चलिए देखिए एग्जाम्पल नंबर 28 पे आते हैं। तो f dash sorry f x example equal to 28। देखो भाई कितना इजी क्वेश्चन है।
हम्म।
अब f x equal to x है, बोलिए जी हाँ।
हाँ।
अब एफ डैश एक्स निकालिए, कितना आ गया? वन।
वन।
और वन को क्या खाक जीरो से कंपेयर करोगे? वन को जीरो से कंपेयर कर सकते हो क्या? नो, नेवर। मतलब एफ डैश एक्स क्या आ रहा है? वन आ रहा है, जो कि ऑलवेज क्या है? ग्रेटर देन।
ज़ीरो है।
मतलब भैया ये इंक्रीजिंग फंक्शन है, ये कभी रुकने वाला नहीं है।
नहीं है।
तो आप इसमें मिनिमम मैक्सिमम मिनिमम नहीं दे सकते हो।
तो ये इन्फ्लेक्शन पॉइंट ऑफ़ इन्फ्लेक्शन
नहीं, इन्फ्लेक्शन नहीं है ये, इसमें आप मिनिमम मैक्सिमम बता ही नहीं पा रहे हो। पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन के लिए पहले आपको क्रिटिकल पॉइंट चाहिए था, आप इसका क्रिटिकल पॉइंट है ही नहीं है, क्रिटिकल पॉइंट, समझ गए ना।
इसमें क्रिटिकल पॉइंट ही नहीं है।
इसने कहीं पर आराम की टेंडेंसी ही नहीं दिखाई है। इन्फ्लेक्शन वहां मिलता है जहां पर आराम होता है, जहां पर क्या होता है?
आराम।
आराम होता है, वहां पे इन्फ्लेक्शन मिलता है। ये तो बढ़ते ही जा रहा है भैया। एफ डैश एक्स क्या है? ग्रेटर देन ज़ीरो।
हाँ वो एक बार आराम करता है जब होता है ना।
हाँ हाँ, मिनिमम आराम करे तब तो मिलेगा इन्फ्लेक्शन, बट ये तो बढ़ता जा रहा है। तो ये भी फर्जी टाइप का क्वेश्चन है। एफ डैश एक्स पे ये अपना इंक्रीजिंग, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, समझ में आ गया। स्ट्रिक्टली क्या है? इंक्रीजिंग। अब आपको डोमेन दी गई है जीरो से वन, तो एफ डैश एक्स पे जीरो पे जीरो होगा और वन पे क्या होगा?
हाँ।
वन, क्योंकि फंक्शन का नाम क्या है? F x equal to x. तो जीरो दोगे तो जीरो मिलेगा और वन दोगे तो क्या मिलेगा?
वन
वन। बट इंटरवल दिया है open interval zero to one, मतलब ना जीरो को छूना ना वन को छूना है, तो जीरो से लेके वन तक चला तो दो, बट ना जीरो पे हाथ लगाना है ना वन पे हाथ लगाना है।
one. वन
इनके बीच में कैसा दिख रहा है ये? स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग।
इंक्रीजिंग
अब इसमें क्या मैक्सिमा क्या मिनिमा?
हाँ वही।
हाँ, अगर आपने कह देता कि इनकी ज़िंदगी जो है जीरो से शुरू होके वन पे क्या है ख़त्म, तो मैं बता देता कि एब्सोल्यूट मिनिमम वैल्यू जीरो और एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू वन, ठीक है ना।
एक्सट्रीम।
पॉइंट पूछ
एक्सट्रीम पॉइंट अगर क्लोज कर देता तो मैं बता पाता, बट इसने ओपन कर रखे, मतलब इनको हाथ लगाना मना है।
हाँ। मना
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी एट कर लिया अपन ने, <clears throat> ट्वेंटी नाइन। अब यहाँ से क्वेश्चन शुरू हो रहे हैं एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी नाइन से, मेन क्वेश्चन जो है यहीं शुरू हो रहे हैं। चलिए देखिए, पहला जो फंक्शन आपको दिया गया है f x equal to x square minus three x plus कितना भैया, three, x square minus three x plus three, ठीक है।
three
अब क्या कह रहा है पता लगाना, कह रहा find the all the point of local maxima and local minima. देखो वैल्यू नहीं बोला है, पॉइंट बोला है, और लोकल तो पूछेगा ही क्योंकि डोमेन दी नहीं है, माइनस इन्फिनिटी टू क्या दी है, प्लस इन्फिनिटी, क्लोज है ही नहीं है, हाँ वैल्यू नहीं पूछ रहा, पॉइंट पूछ रहा है, मतलब इस माइनस इन्फिनिटी से लेके प्लस इन्फिनिटी में कहाँ पर ये मैक्सिमम हो रहा है, कहाँ पर ये मिनिमम हो रहा है, आप पॉइंट बताइए।
मिनिमम लोकल पूछ हाँ। पॉइंट पूछ रहा वैल्यू नहीं पूछ रहा ना। मिनिमम
चलिए तो अपन करते हैं एफ डैश एक्स निकाल लीजिए सबसे पहले, कितना हो गया टू एक्स माइनस थ्री हो गया, टू एक्स माइनस थ्री, और f dash x equal to zero ले लो भैया, तो two x minus three equal to कितना, तो टू एक्स इक्वल टू हो गया थ्री, यानी एक्स इक्वल टू कितना थ्री बाई टू।
थ्री ज़ीरो थ्री बाई टू
लो एक ही पॉइंट आया है।
हाँ।
अब थ्री बाई टू क्या होगा, मैक्सिमा होगा या मिनिमा होगा ज़्यादा ज़्यादा।
यस
चलिए तो डबल डेरिवेटिव लगा लो क्योंकि इतना प्यारा सा क्वेश्चन है, डबल डेरिवेटिव में खटाक से आंसर फेंक देगा।
हाँ।
चलिए तो एफ डबल डैश एक्स निकालता हूं मैं, बोलिए टू एक्स का कितना हो जाएगा टू, तो एफ डबल डैश अपना पॉइंट जिस पे टेस्ट करना है, किस पे टेस्ट करना है, थ्री बाई टू पे, कितना आएगा टू, यानी ग्रेटर देन जीरो, भाई टू ही तो आएगा ना, f double dash x constant है ना, तो टू ही मिलेगा, टू क्या है ग्रेटर देन जीरो, मतलब ये जो पॉइंट है वो क्या है, पॉइंट ऑफ लोकल मिनिमा, क्योंकि ग्रेटर देन जीरो है मतलब क्या है मिनिमा, समझ में आ गया ना।
टू हाँ। थ्री बाई टू पे ज़ीरो। हाँ हाँ ठीक है टू ही मिलेगा। ज़ीरो है। मिनिमम।
तो यस <coughs> तो इस तरीके से पॉइंट ऑफ लोकल मिनिमा आ जाएगा। आगे बात समझ में ना। खैर क्वेश्चन अलग था भैया, एग्जांपल नंबर ट्वेंटी नाइन में यहाँ एक्स क्यूब लेना था, अपन ने क्वेश्चन ही अलग ले लिया। चलिए खैर दूसरा क्वेश्चन कर लिया, कोई बात नहीं। अब आगे चलते हैं, मतलब ग्राफ कैसा बनेगा क्वेश्चन का, ये देखिए ग्राफ बनेगा, ओके। और x इक्वल टू कितने पे, टू पे, टू था ना, देख लें जरा, थ्री बाई टू क्या था, x equal to three by two पे, ये एक्स एक्सिस चल रहा है तो x में थ्री बाई टू पे क्या मिलेगा, मिनिमा, क्या मिलेगा, मिनिमा।
Three by मिनिमम।
चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, फिर से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट करते हैं, गलती हो गई इसको सही करेंगे, ट्वेंटी नाइन को, एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी नाइन अपन ने गलत उतार लिया था, उसको सही करेंगे। देखिए फंक्शन दिया है एफ एक्स इक्वल टू है x cube minus three x plus कितना थ्री, डोमेन वही है भैया, minus infinity to plus infinity, क्योंकि उस दिया नहीं है, पॉलिनोमियल है तो डोमेन वही रहेगा।
हाँ।
अब आइए इसको सॉल्व करते हैं, तो भैया एफ डैश एक्स निकाल लो, एफ डैश एक्स कितना हो गया बोलिए, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस कितना थ्री, अब तो बिल्कुल सही है।
माइनस
अब एफ डैश एक्स को तुरंत यहीं पर फैक्टराइज कर लो, मेरी बात मानो तो बिल्कुल चांस मत लो, बोलो कितना हो गया x square minus वन। बोले तो थ्री कॉमन लेने के बाद एक्स माइनस वन और एक्स प्लस वन, वही इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग वाली आदत।
हाँ।
समझ गए ना, इसको नंबर वन देके सेव कर दो, ठीक है।
हाँ।
चलो अब अगर डबल डेरिवेटिव करने का शौक रखते हो, डबल डेरिवेटिव ही निकालो, लगे हाँ तो निकालना है तो थ्री एक्स स्क्वायर का कितना हो जाएगा भैया, सिक्स एक्स, बस बात खत्म, आ गया ना।
वो भी हाँ। सिक्स
अब चलिए आगे का गेम खेलते हैं। तो एफ डैश एक्स को किससे कंपेयर करना पड़ता है, जीरो से, मतलब three into x minus one into x plus one को किससे कंपेयर करो, जीरो से।
ज़ीरो से ज़ीरो से इससे ज़ीरो
सॉल्व करने पर आएगा एक्स इक्वल टू वन और एक्स इक्वल टू कितना, माइनस वन, कर दिया कंपेयर जीरो से ना, तो एक आ गया एक्स इक्वल टू वन और एक आ गया x equal to minus one, मतलब अपने पास दो क्रिटिकल पॉइंट मिला है, एक प्लस वन और एक माइनस वन, एक प्लस वन मिला है और एक क्या मिला है, माइनस वन।
माइनस वन हाँ। minus one और एक छोटा है हाँ। की जगह माइनस वन
चलिए डी डी टी लगा देते हैं, बहुत ही सरल क्वेश्चन है क्योंकि।
हाँ।
तो डी डी टी में अपने पास एफ डबल डैश एक्स कितना निकला भाई साहब, थ्री एक्स, तो डबल डेरिवेटिव में अपने पास सिक्स एक्स निकला है, क्या निकला है, सिक्स एक्स निकला है।
सिक्स है। सिक्स है।
और अपने पास दो पॉइंट है, एक है सबसे पहले एक्स इक्वल टू वन, तो एफ डबल डैश वन पर कितना आएगा, सिक्स इंटू वन क्या आ गया, सिक्स, ग्रेटर देन क्या है, जीरो, मतलब जो एक्स इक्वल टू वन हुआ वो क्या होगा, पॉइंट ऑफ लोकल मिनिमा भैया, ग्रेटर देन जीरो यानी पॉजिटिव है, समझ में आया।
सारा वहाँ पे कर देंगे। सिक्स पॉजिटिव मैक्स हाँ।
और चलिए x equal to minus one put कर रहे हो, उल्टा चलता, सही बोल रहे हो, तो माइनस वन पे कितना आएगा, माइनस सिक्स आएगा, वो क्या है, लेस देन जीरो, इसका मतलब x equal to minus one जो है वो है point of local maxima.
उल्टा माइनस सिक्स ज़ीरो ये है maximum point of maximum maximum
आ गई बात समझ में? तो आइए आप चेक कर लीजिए। तो x इक्वल टू जो वन है वो पॉइंट ऑफ लोकल आपका मिनिमा आया है, और x equal to minus one जो आया है वो पॉइंट ऑफ लोकल मैक्सिमा आया है। Test x equal to one is the point of local minima, है ना। <clears throat> क्लियर हो गया। और इस पर लोकल मिनिमम वैल्यू भी निकालने को बोली है। आइए तो मिनिमम वैल्यू निकाल लेते हैं, f of one, f of one function क्या है, एक्स क्यूब का मतलब वन का cube minus three into one plus कितना, थ्री, थ्री से थ्री कैंसिल हो गया ना भैया, तो आंसर कितनी आ गई, वन। क्लियर हो गया। मतलब वन पर लोकल मिनिमम वैल्यू कितनी आएगी, वन आएगी। Therefore local minimum value is one.
one
ठीक है जी। अब लोकल मैक्सिमम वैल्यू निकाल लेते हैं। लोकल मैक्सिमम वैल्यू किस पे आएगी, माइनस वन पे। किस पे आएगी, but कौन देगा, फंक्शन देगा।
minus one
कौन देगा, फंक्शन पे माइनस वन।
function
तो आपका फंक्शन कितना था, वही x cube minus three x plus three. तो चलिए एक्स का क्यूब मतलब माइनस वन का क्यूब माइनस थ्री एक्स यानी three into minus one plus कितना, थ्री। बोलिए हाँ। तो माइनस वन का क्यूब हो गया माइनस वन, ये प्लस थ्री प्लस कितना, थ्री, तीन और तीन छः में से एक गए कितना हुआ, पाँच। समझ में आ गया। तो लोकल मैक्सिमम वैल्यू कितनी आ रही है, पाँच। क्लियर है। तो ये आपने कर लिया किससे, डबल डेरिवेटिव से। किससे टेस्ट कर लिया, डेरिवेटिव।
all direct
अगर आपको टेस्ट करना है सिंगल डेरिवेटिव से तो आइए मैं सिंगल डेरिवेटिव से भी टेस्ट आपको करा देता हूँ। तो एफ डैश एक्स आपके पास कितना है भाई साहब, एफ डैश एक्स आपके पास जो है वो ये है <clears throat> हाँ जी। एफ़ डैश एक्स आपके पास है three into x minus one into x plus one, है कि नहीं है?
हम्म।
तो एफ़ डैश एक्स आपके पास है three into x minus one into x plus one, और दो पॉइंट है आपके पास है, एक है माइनस वन और एक है प्लस वन।
One plus
चलिए तो एक माइनस वन है और एक आपके पास क्या है?
plus one.
Plus one. तो सबसे पहले मैं माइनस वन के लेफ़्ट में कोई वैल्यू ले लेता हूँ, x less than minus one, मतलब माइनस वन के पीछे। क्या ले लो? माइनस टू।
Hmm.
क्या ले लो? माइनस।
Plus two.
चलिए बिहेवियर देखिए, ये भी पॉजिटिव है, ये क्या हो जाएगा? Minus two minus one negative, और ये भी क्या हो जाएगा? निगेटिव। तो निगेटिव इंटू निगेटिव क्या हो गया? पॉजिटिव। मतलब x less than minus one पे एफ़ डैश एक्स क्या आ रहा है? पॉजिटिव आ रहा है।
Positive.
चलिए अब x minus one से बड़ी वैल्यू ले लीजिए, माइनस वन से बड़ी वैल्यू क्या होती है? जीरो। क्या होती है?
Zero.
जीरो। चलिए आइए देखते हैं, जीरो पुट करते हैं तो थ्री पॉजिटिव है, ये प्लस है, जीरो माइनस वन निगेटिव, और ये भी क्या हो गया?
हाँ नेगेटिव आएगा।
पॉजिटिव, है ना? तो आंसर क्या आ गया? एफ डैश एक्स का मान x greater than minus one पे क्या आ गया बोलिए?
नेगेटिव।
निगेटिव। आया समझ में ना?
हाँ।
निगेटिव आ गया। अब देखिए माइनस वन के क्रॉस आपका स्लोप कैसा चेंज हो रहा है? Positive to negative, positive to, इसका मतलब माइनस वन क्या होगा?
negative. Negative
पॉइंट ऑफ मैक्सिमा।
maxima.
समझ में आया? So x equal to minus one is point of maxima, ठीक है ना? अब प्लस वन के क्रॉस देखते हैं, तो प्लस वन के पीछे कोई पॉइंट ले लीजिए, जीरो।
Hmm.
प्लस वन के पीछे कोई पॉइंट ले लीजिए, क्या लीजिए? जीरो।
Zero.
तो जीरो पे देखिए क्या आएगा, ये भी पॉजिटिव, ये निगेटिव, और ये भी क्या पॉजिटिव, तो ऑल टोटल क्या हो गया?
Negative.
निगेटिव आ गया। तो एफ डैश एक्स यहाँ पे क्या आ जाएगा? लेस देन जीरो यानी निगेटिव। और जी वन प्लस वन के आगे कोई पॉइंट ले लो, टू ले लो, क्या ले लो? टू। तो एफ डैश एक्स देखते हैं टू पे क्या आता है, एक्स ग्रेटर देन जीरो पे एफ देखिए यहाँ पे टू पुट कर दीजिए तो पॉजिटिव टू माइनस वन, ये भी पॉजिटिव और ये भी पॉजिटिव, तो भैया कितना आ गया?
Positive.
ग्रेटर देन जीरो। तो वन के अक्रॉस जो नेचर बन रहा है एफ डैश एक्स का वो क्या बन रहा है भैया? निगेटिव टू पॉजिटिव।
Positive.
पहले क्या था? निगेटिव था, और फिर क्या हो गया? पॉजिटिव। तो एक्स इक्वल टू वन क्या हुआ?
Positive.
पॉइंट ऑफ लोकल मिनिमा।
Minima.
क्या हो गया? पॉइंट ऑफ लोकल।
Minima.
तो आप ये देखिए काफ़ी बड़ा हो गया इस क्वेश्चन में ये वाला, तो इससे बेहतर क्या था? ये वाला। तो ज़रूरत के हिसाब से लगाइएगा डी डी टी या सिंगल डी टी, है ना? फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट या डबल डेरिवेटिव टेस्ट आपको ज़रूरत के हिसाब से लगाने हैं। बोलिए आ गया समझ में? चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। हम्म। अगला क्वेश्चन है find all the point of example number thirty. Example number thirty, find all the point of local maxima and local minima of the function. आपके पास लोकल मैक्सिमा और लोकल मिनिमा निकालना है। फंक्शन दिया है two x cube minus six x square plus six x plus कितना?
Five.
फाइव। चलिए एफ डैश एक्स निकालिए। F dash x equal to हो गया भैया six x square minus twelve x plus कितना?
Six square minus twelve x
सिक्स। तो एफ डैश एक्स यहाँ पे सिक्स कॉमन ले लीजिए, बेहतर रहेगा। तो कितना हो गया? X square minus two x plus कितना?
minus x
वन। ओके, ये क्या बनेगा भाई? ये तो फॉर्मूले में दिख रहा है एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर है।
ये हो जाएगा। हाँ।
क्या है ये?
माइनस वन का हाँ होल
फैक्टराइज भी करोगे तो एक्स माइनस वन का क्या बन जाएगा? Whole square. चलिए अब एफ डैश एक्स को जीरो कर दीजिए।
एफ़ डैश एक्स को क्या कर दिया?
ज़ीरो।
ज़ीरो। तो x माइनस वन का स्क्वायर इक्वल टू ज़ीरो हो जाएगा, मतलब x इक्वल टू क्या मिलेगा? वन। <clears throat> क्या मिलेगा? x equal To one.
Critical point.
ये मिल गया आपको क्रिटिकल पॉइंट। क्या मिल गया आपको?
Critical point.
Critical point. अब देखिए,
जहाँ मैक्सिमम मिनिमम हो सकता है।
जी बिल्कुल जी, मैक्सिमम मिनिमम हो सकता है। तो एफ डैश एक्स, एक्स आपके पास क्या आया है? आपके पास एफ डैश एक्स आया है six into x minus one का होल स्क्वायर, ये आया है।
Whole square.
और आपका जो क्रिटिकल पॉइंट आया है वो क्या मिला है? वन।
One.
चलिए तो वन के पहले नेचर देखते हैं, तो वन के पीछे का कोई पॉइंट ले लो, जीरो ले लो।
हाँ ज़ीरो।
तो जीरो माइनस वन का स्क्वायर, देखिए ये भी पॉजिटिव है, मतलब x लेस देन वन पे देखिए एफ डैश एक्स का मान सिक्स भी पॉजिटिव है, बोलो हाँ।
ज़ीरो वन। हाँ पॉजिटिव है। है।
और जीरो माइनस वन का स्क्वायर भी क्या आएगा?
पॉजिटिव।
पॉजिटिव। तो पॉजिटिव इंटू पॉजिटिव कितना हो जाएगा?
पॉजिटिव।
पॉजिटिव। मतलब यहाँ पर स्लोप जो है एफ डैश एक्स क्या आ गया?
वन से बड़ा।
पॉजिटिव, जीरो से बड़ा। ओके, आगे देखते हैं, इस तरफ स्लोप वन से बड़ा कोई पॉइंट ले लो, टू ले लो, तो देखिए सिक्स भी पॉजिटिव है, टू माइनस वन का स्क्वायर क्या हो गया?
हाँ। टू। पॉजिटिव।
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 मतलब इधर भी स्लोप क्या आ गया? अगर x ग्रेटर देन वन लेते हैं तो एफ डैश एक्स क्या आ गया?
पॉजिटिव।
पॉजिटिव आ गया। मतलब स्लोप पहले भी पॉजिटिव था और बाद में भी क्या है?
हाँ इन्फ्लेक्शन पॉइंट।
पॉजिटिव है। तो इसको बोलते हैं x इक्वल टू वन क्या है? Point of inflection.
Inflection.
Point of inflection मतलब थोड़ी देर के लिए फ्लैटनेस आई है, उसके बाद हो गया।
inflection. हम्म।
एक तरीके से जैसे युद्ध रुक जाता है, फिर उसके बाद कोहली ने एक ओवर नहीं खेला अच्छे से, है ना, फिर द तड़ा तड़ा शुरू फिर से।
फिर से इंक्रीज हो गया।
तो ये हो गया, इसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन।
हम्म।
तो ध्यान से देखिए x इक्वल टू वन क्या है? पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन है। क्या है?
इन्फ्लेक्शन।
पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन लिखा है ना जी, x इक्वल टू वन क्या है?
हाँ हाँ हाँ।
पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन।
इन्फ्लेक्शन।
तो बच्चों इस तरीके से जो है आप यहाँ पर सारे क्वेश्चन लगा सकते हैं। अब देखिए जो इसके कुछ क्वेश्चन आते हैं आपको सॉल्व करने के लिए, वो बनती हैं इनमें वर्ड प्रॉब्लम। क्या बनती हैं?
Word problem.
जी हाँ, मतलब जो आप कर रहे हैं उसी को वर्ड प्रॉब्लम में बदल करके दे देगा। करना यही है आपको, बट अब आपको क्वेश्चन डायरेक्टली फंक्शन लिख करके नहीं देगा, आपको बोल देगा कि लेंथ दी है, ब्रेड्थ दी है, आप लेंथ को एक्स मानो, ब्रेड्थ को वाई मानो, एरिया निकालो, ये निकालो, बताओ एरिया मैक्सिमम कब होगा, बताओ वॉल्यूम मैक्सिमम कब होगा।
हाँ। देगा। हाँ। एरिया फाइंड करो। हाँ।
तो आपको सारी पंचायत खुद हैंडल करनी पड़ेगी। आइए इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं जिससे आपको समझ में आ जाएगा।
हाँ। आगे
<clears throat> चलिए देखिए आपके सामने है एग्जाम्पल नंबर 34, जो आपको बढ़िया समझ में आएगा।
हाँ।
Example number 34, example number 34 कह रहा find two positive number whose sum is 15।
टी।
कह रहा दो पॉजिटिव नंबर फाइंड करो जिनके सम क्या हो, 15 हो।
मिनिमम।
भैया तो जो अननोन चीज है उसको क्या मान लो, एक्स एंड वाई। तो let the number be x and y, दो वेरिएबल आपने माने हैं, तो दो पॉजिटिव नंबर का सम कह रहा 15 है, x plus y equal to कितना, 15।
Y दो positive numbers. Sum x plus y.
अब मेरा मेरी एक ध्यान से लाइन सुनो, यहाँ पर आपने दो वेरिएबल माने हैं, कुछ भी करके एक वेरिएबल को दूसरे वेरिएबल की फॉर्म में लिख लो, यानी y इक्वल टू कितना होगा, 15 माइनस हाँ क्योंकि हम लोग जो भी खेलते हैं एक वेरिएबल में खेलते हैं।
हाँ। एक। हाँ।
तो है आपका y, बट उसकी वैल्यू कितनी? 15 माइनस, तो आपके जो नंबर थे वो बन गए x comma fifteen minus x.
एक्स।
दोनों को जोड़ करके देख लो, x और 15 माइनस एक्स का सम कितना होगा?
हाँ।
15 ही होगा।
फिफ्टीन होगा।
तो एक नंबर पहले शुरुआत में आपने x माना और क्या माना? Y माना, बट काम निकाल करके आपने y की वैल्यू 15 माइनस एक्स रख दी।
वाई माना।
ओके, कंडीशन देखते हैं।
हाँ।
तो find two positive number whose sum is 15 and sum of whose square is minimum. ये देखो मिनिमम पे कह रहा है sum of whose square is minimum, मतलब किसको मिनिमम कराना है? सम को, स्क्वायर के सम को, स्क्वायर के सम को।
सम के स्क्वायर को के स्क्वायर के सम
तो मान लिखो लेट एस क्या है? सम। एस क्या है?
सम
किसके, किसका? स्क्वायर का, नंबर के स्क्वायर का। एक नंबर है एक्स स्क्वायर और एक नंबर है वाई स्क्वायर।
वाई स्क्वायर
तो चलिए ये अभी एस दोनों में है, एस किसमें है?
दोनों
दोनों में है। तो ये मैंने लिखा एस एस एक्स दोनों वेरिएबल है। वाई को क्या लिखूँगा? 15 माइनस एक्स का होल स्क्वायर।
fifteen minus x whole square
ये आ गया आपका क्वेश्चन जो नॉर्मली दिया रहता है, मैक्सिमा मिनिमाइज करना है। अब क्या कह रहा है देखिए ध्यान से, कह रहा मिनिमम, मतलब अपन को इसको करना है मिनिमाइज करना है। क्या करना है?
minimise
हाँ ये देख लेना जरूर। ग्रेटेस्ट बोले तो मैक्सिमाइज करो, मिनिमम बोले तो मिनिमाइज करो, लोएस्ट बोले तो मिनिमाइज करो, लीस्ट बोले तो मिनिमाइज करो, ऐसे कुछ वर्ड रहेंगे। हाईएस्ट बोले मतलब मैक्सिमाइज करो। तो ऐसे कुछ वर्ड आपको बताएँगे कि भैया ये मैक्सिमाइज करना है या इसको मिनिमाइज करना है। तो ये आपके पास फंक्शन हो गया, आप इसको सजा के लिख सकते हो s in the terms of x, क्योंकि ये x का फंक्शन है।
x
पहले x का y का दोनों का, तो आप किसका है? X का। Equal to x square plus fifteen minus x का होल स्क्वायर। चलिए ये फंक्शन आ चुका है, अपन को इसको मिनिमाइज करना है। तो क्या करते हैं, सबसे पहले इसका एस डैश एक्स ले लिया, ये कितना हो गया?
x
Two x plus two into fifteen minus x, और फिफ्टीन माइनस एक्स में फिफ्टीन का हो जाएगा जीरो और एक्स माइनस एक्स का कितना?
two x two fifteen minus x minus one
माइनस वन। तो बेटा ये सॉल्व कर लीजिए इसको, ये हो गया टू एक्स, ओके, और प्लस टू, ये देखिए plus two into minus one क्या हो जाएगा? माइनस टू, तो minus two into fifteen minus thirty और माइनस माइनस कितना?
minus two minus minus thirty x
प्लस टू एक्स हो गया जी। चलिए इसको सॉल्व कर दिए थोड़ा सा, तो ये आ गया four x minus thirty, ये आ गया हमारे पास क्या?
four x minus thirty
S dash x, S dash x.
x x
Simple function है तो डबल डेरिवेटिव निकालने में देरी मत करिए, एस डबल डैश एक्स भी निकाल लीजिए, जो कि कितना आएगा? फोर आएगा। आएगा कितना आएगा?
four
फोर आएगा। चलिए अब निकालते हैं क्रिटिकल पॉइंट, क्योंकि इसको मैक्सिमाइज करना है या मिनिमाइज करना है, जो भी करना है क्रिटिकल पॉइंट निकालते हैं। <clears throat> तो फॉर मैक्सिमा और मिनिमा, मैक्सिमा या मिनिमा के लिए एफ डैश एक्स की वैल्यू किससे कंपेयर करनी पड़ती है?
thirty upon four zero four x minus thirty zero thirty upon four
जीरो से। तो हमारे पास four x minus thirty equal to कितना, यानी फोर एक्स इक्वल टू कितना हो गया? थर्टी, यानी एक्स इक्वल टू कितना हो गया? थर्टी बाई फोर।
four two
बोले तो दो से काटिए, पंद्रह बटे दो। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई है?
हाँ
पंद्रह बटे दो। बट अभी पता नहीं है कि मैक्सिमम वैल्यू है या मिनिमम वैल्यू, मतलब इस पर सम मैक्सिमम मिलेगा या मिनिमम मिलेगा।
मिनिमम
समझ में आया? तो आइए डबल डेरिवेटिव लगाते हैं। एफ डबल डैश किस पर? पंद्रह बटे दो पर, पंद्रह बटे दो पर।
दो पर।
तो डबल डेरिवेटिव मैं देखता हूँ, देखिए डबल डेरिवेटिव की हमेशा वैल्यू कितनी मिल रही है?
फोर।
चार। तो ये तो स्वागत कर, कुछ भी डालो फोर मिलेगा, और फोर क्या है?
चाहे कुछ भी डालो फोर ही मिलेगा पॉजिटिव है। पॉजिटिव है तो मिनिमम होगा।
पॉजिटिव है। यस, तो इसका मतलब so x equal to fifteen by two is point of minima.
minimum.
बोलिए हाँ, मतलब इस पर आपको सबसे मिनिमम वैल्यू मिलेगी।
वही पूछा था उसने।
क्या मिलेगी? सबसे मिनिमम वैल्यू।
मिनिमम।
समझ में आ गया ना?
हाँ।
हाँ, तो फाइंड, तो मतलब x की मिनिमम वैल्यू के लिए सबसे छोटी वैल्यू क्या है? पंद्रह बटे दो।
दो।
तो चलिए अपने पास आंसर आ चुका है फाइनली, x equal to कितना होगा? Fifteen by two.
two.
अब दूसरा नंबर भी बोला है इन लोगों ने, y भी बोला है। तो जिस समय x fifteen by two है तो आपको शुरुआत में ही बताया था y equal to fifteen minus x, तो y equal to fifteen minus fifteen by two, अरे भाई पंद्रह में से आधा पंद्रह माइनस करोगे तो आधा पंद्रह ही तो बचेगा ना, और फिफ्टीन टू या थर्टी माइनस पंद्रह बाई टू वो ही आएगा।
fifteen minus two thirty minus fifteen fifteen हाँ।
तो ये आ गया x और y आ गया।
हाँ।
तो इन लोगों ने बोला था कौन से पॉइंट होंगे जिन पे सम मिनिमम होगा। अगर मान लो ये पूछ लेते कि मिनिमम सम भी बता दो, तो आइए बता देते हैं।
मैक्सिमा पूछता तो?
मैक्सिमम तो निकलेगा ही नहीं इसमें, क्योंकि एक ही देखिए क्रिटिकल पॉइंट एक ही निकला है और एक पॉइंट पे बेचारा वो सिंबल प्लस का दे दिया है, फोर दे दिया है, समझ गए ना?
एक पॉइंट है, एक ही वही होगा। एक ही होता है।
मतलब इसकी मैक्सिमम वैल्यू not defined.
यदि वो Minus one plus one होता तो फिर अपन दो पुट और एक्स भी होता ज़्यादा।
हाँ तो दो पॉइंट होते हैं, तो दो पुट होते, हाँ, और एक्स भी होता तो चेक कर पाते, बट यहाँ पे इसकी मिनिमम वैल्यू एग्जिस्ट करेगी, मैक्सिमम वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करेगी, है ना, मैक्सिमम वैल्यू नॉट डिफाइंड.
हाँ। हाँ चेक कर। नहीं करेगी।
आइए देखते हैं, अगर मान लीजिए ये कह लेता कि इसकी मिनिमम वैल्यू बताओ, किसकी, सम की, किसकी मिनिमम वैल्यू, सम की।
सम की।
तो एस एक्स जो अपन ने निकाला उसकी मिनिमम वैल्यू कब निकल रही है, जब एक्स की वैल्यू क्या है पंद्रह बटे दो, फिफ्टीन अपॉन टू। तो सम क्या है भैया, x square plus fifteen minus x का होल स्क्वायर, यही है ना, यही है ना जी।
होल स्क्वायर हाँ।
तो चलिए फिलहाल तो अपन ने y भी निकाल लिया, तो आप चाहे तो x square plus y square भी देख लो। तो यहाँ पे भी आएगा कितना, फिफ्टीन बाई टू का whole square, और ये भी फिफ्टीन बाई टू का whole square, मतलब दो सौ पच्चीस बटे दो चार आएगा, और प्लस दो सौ पच्चीस अपॉन कितना चार, that is equal to पाँच सौ बटे चार कर दे two, answer two twenty five by two.
Whole square whole square four पाँच सौ पचास।
कितना हो गया, two twenty five by two.
two
ये किसकी वैल्यू है, सम की, है ना, मतलब फंक्शन का ये आउटपुट है, कौन सा आउटपुट है, मिनिमम।
सम की।
तो ये सम की मिनिमम वैल्यू है, मतलब आपके पास कोई नंबर है x square plus y square एक है ना, आपको इसकी मिनिमम वो पॉइंट निकाले थे, हाँ क्वेश्चन ने पॉइंट ही, हाँ क्वेश्चन ने पॉइंट ही पूछा है, बिल्कुल मिनिमम वैल्यू आ गई, समझ गया ना।
वो अपन पॉइंट ऑफ़ निकाले थे क्या मिनिमम और ये वैल्यू आ गई। मिनिमम वैल्यू आ गई। हाँ।
तो क्वेश्चन अगर आपको पॉइंट तक निकालने को बोलेगा तो एक्स और वाई की वैल्यू निकाल के छोड़ के आ जाइए, जैसे आपने बुक में किया है, जैसे आपके बुक नहीं किया।
हाँ अपन उस बुक में
बट क्वेश्चन यदि कह रहा है कि वैल्यू भी निकालिए, मिनिमम वैल्यू क्या है या मैक्सिमम वैल्यू क्या है, तब आपको पूरा सॉल्व करना पड़ेगा।
लास्ट में जो अपना पॉइंट आ जाए उसको पुट कर देंगे फ़ंक्शन में तो आ जाएगा।
अगर मांगा है तो, अगर वैल्यू मांगी गई है तो एग्जैक्टली सब में यही करना है, समझ में आ गया।
हाँ। ऐसी सब क्वेश्चन में।
तो आपको सब क्वेश्चंस में यही काम आपको करना है, ठीक है ना।
हम्म।
अब एक बात मैं आपको एक ट्रिक बता देता हूँ, बहुत गजब ट्रिक है, कई जगह काम करेगी, कि मान लीजिए किसी पॉइंट पर आपकी x का वैल्यू पर फंक्शन मिनिमम जा रहा है,
हाँ।
मान लीजिए x की किसी पॉइंट पर आपका फ़ंक्शन क्या जा रहा है? मिनिमम।
मिनिमम।
तो अगर मैं इस, ये अभी फ़िलहाल फ़ंक्शन है, क्या है फ़िलहाल?
फ़ंक्शन।
अगर मैं इस फ़ंक्शन का स्क्वायर कर दूँ, क्या कर दूँ?
स्क्वायर।
स्क्वायर, तो वो भी तो मिनिमम जाएगा, क्योंकि स्क्वायर करोगे तो उसका भी बिहेवियर सेम रहेगा।
हाँ। तो और
समझ में आया ना?
हाँ।
मतलब अगर कोई फ़ंक्शन किसी पॉइंट पर मिनिमम जाता है तो उसका स्क्वायर भी उसी पॉइंट पर मिनिमम जाएगा।
हम्म, मिनिमम जाएगा। हाँ।
समझ में आया ना? उसी पॉइंट पर क्या जाएगा? मिनिमम जाएगा।
मिनिमम।
जैसे मैं आपके सामने चार पाँच वैल्यू लिख रहा हूँ, देख लीजिए। जैसे मैं आपके सामने कुछ वैल्यू लिख रहा हूँ, बीच में ज़ीरो
हम्म।
वन लिखिए one two three four five, okay, ये मैंने आपके सामने वैल्यू लिखी है। अब आप देखिए इसका मिनिमम वैल्यू ये एक्स की है, ओके, एक्स की मिनिमम वैल्यू कहाँ पर मिली?
हम्म।
वन पे।
वन पे।
अब आप इसका स्क्वायर कर दीजिए, तो वन का स्क्वायर कितना हुआ?
Square one two four nine sixteen
वन, to का स्क्वायर कितना हुआ? three का स्क्वायर कितना हुआ? नाइन, इसका कितना हुआ? sixteen, इसका कितना हुआ? Twenty five. अब देखिए स्क्वायर करने के बाद भी मिनिमम वैल्यू इसी पे मिली या नहीं मिली है जिस पे पहले मिल रही थी?
हाँ।
बोलिए हाँ है ना। तो अगर किसी फ़ंक्शन की मिनिमम वैल्यू किसी पॉइंट पर मिलती है तो स्क्वायर करने के बाद जो नया फ़ंक्शन मिलता है उसकी वैल्यू भी इसी पॉइंट पर ही मिलेगी।
हम्म, मिले पर ये तो नहीं है, टू पे फोर मिल रही है।
अरे तो मैं ऑल टोटल मिनिमम की बात बताऊँ ना, आप मिनिमम क्या है इन पूरे में?
हाँ टोटल मिनिमम।
मिनिमम तो वन ही है ना, इन सब में छोटा कौन है?
ओ।
वन है ना।
एब्सोल्यूट मिनिमम।
जो भी कह लो आप, इन सब में यार, इन सब में अभी मैंने इंटरवल नहीं दिया, इन सब में पूछ रहा हूँ सिंपल, इन सब में मिनिमम कौन था?
हाँ।
वन था। स्क्वायर करने के बाद भी मिनिमम कौन है?
हाँ।
वन है।
वन ही है।
आई बात समझ में? हाँ, तो ये छोटी सी चीज़ अभी बीच में यूज होगी आपको।
अब इसमें अपन छोटा लेते सबसे टू लेते तो फिर फोर आता।
हाँ, तो आप छोटा लेते तो सबसे टू, तो पहले भी टू होता, पहले भी क्या होता?
टू है पर अब फोर है।
अरे तो x के लिए टू है ना, एक्स स्क्वायर के लिए फोर है, x के लिए टू है और एक्स स्क्वायर के लिए क्या है?
हाँ। टू है। फोर।
फोर है। बाकी नंबर भी इधर बड़े हुए हैं तो उनका स्क्वायर भी तो बड़ा हो गया ना, स्क्वायर स्क्वायर नंबर भी क्या हो गया? बड़ा हो गया।
बड़ा हो गया।
चलिए अभी वो एग्जाम्पल आएगा तो उसको अपन क्लियर कर लेंगे।
हम्म।
ओके, तो ये इस तरीके से ये आपकी एक्सरसाइज यहाँ पे हो जाती है। इसके सारे क्वेश्चंस अब आप लगा सकते हैं। इसमें जितने क्वेश्चंस हैं आप इसको लगाने की कोशिश कीजिए। ये एक्सरसाइज इस चैप्टर की सबसे बड़ी एक्सरसाइज है और इसके बाद ये चैप्टर फिनिश हो जाता है। इसके बाद ये चैप्टर क्या हो जाता है?
फिनिश।
फिनिश हो जाता है। तो इसकी प्रैक्टिस आपको काफ़ी करनी पड़ेगी, ठीक है ना। अब इसके बाद ये चैप्टर आपका टोटली फिनिश हो जाएगा। तो आइए इसको अब लगाएँगे हम लोग।